Hello CMA final students, कैसे हैं आप लोग? होप करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। जल्दी से जल्दी CMA Final निकालने का होगा, ठीक है। तो मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त CA Siddhinath Pandey, जो कि लेके आया है आपके लिए exclusive batch for strategic financial management, ठीक है। अब ये सब्जेक्ट में है क्या-क्या, हम इस सब्जेक्ट को कैसे कवर करने वाले हैं, ठीक है, तो ये लेक्चर सिर्फ उसी के बारे में है। तो सबसे पहली बात, ये कैसा सब्जेक्ट है, तो मेनली बोला जाए तो ये एक प्रैक्टिकल ओरिएंटेड सब्जेक्ट है जिसमें थियरी भी है बट मेजॉरिटी पार्ट क्या है, प्रैक्टिकल, ठीक है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं सिलेबस ओवरव्यू। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि हमने जो सिलेबस को पांच सेक्शंस में डिवाइड किया है। सबसे पहला है इन्वेस्टमेंट डिसीजंस, फिर आता है security analysis and portfolio management, फिर आता है फाइनेंशियल रिस्क मैनेजमेंट, उसके बाद international financial management and lastly digital finance. और यहाँ पे जो आपको परसेंटेजेस आगे दिख रहे हैं ना, ये परसेंटेज बताता है कि उस सेक्शन का कितना वेटेज है, ठीक है। अब अगर आप मेनली देखा जाए तो ये तीन सेक्शंस भी अगर अच्छे से कर लिए तो हमारे 80 मार्क्स का पार्ट कवर हो जाता है, ठीक है। अब ये जो एक नया चैप्टर है डिजिटल फाइनेंस का, जो कि न्यू सिलेबस में इंस्टीट्यूट ने इंट्रोड्यूस किया है, ये भी एक हमारा थियोरेटिकल टॉपिक है। इसके बारे में हम डिस्कशन कर लेते हैं क्योंकि यही एक सेक्शन है जिसके अंदर सिर्फ एक ही चैप्टर है, दैट इज डिजिटल फाइनेंस। अब डिजिटल फाइनेंस का मतलब क्या होता है कि जैसे जैसे न्यू न्यू टेक्नोलॉजीज आ रही है, हमारा जो फाइनेंस का वे है वो भी धीरे धीरे डिजिटलाइज हो रहा है। डिजिटलाइज हो रहा है, जैसे कि आपने सुना होगा क्रिप्टो करेंसीज, एनएफटीज, तो ये क्या है, ये अभी न्यू प्रोडक्ट्स हैं इन डिजिटल फाइनेंस, ठीक है। तो इन सब चीजों के बारे में हम बात करने वाले हैं अंडर डिजिटल फाइनेंस, ठीक है। अब क्या करेंगे, जो ऊपर के चार सेक्शंस है ना, उसको धीरे धीरे हम लोग एक एक करके डिस्कशन करते हैं। सो लेट्स गो। सबसे पहला आता है हमारा इन्वेस्टमेंट डिसीजन। इन्वेस्टमेंट डिसीजन में हमारे चार टॉपिक्स हैं, जिनमें से एक थियोरी है और तीन क्या है, प्रैक्टिकल टॉपिक्स। तो जो पहला टॉपिक है ना, ये हमारा एक्सटेंशन है जो कि हमने इंटरमीडिएट में किया हुआ है, जो कि है इन्वेस्टमेंट डिसीजन। और इसी का हमने, अ, इंटर में कौन से नाम से सीखा है, कैपिटल बजटिंग। यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हमको एक प्रोजेक्ट दे दिया जाएगा। वो प्रोजेक्ट के अंदर हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एस्टिमेट करेंगे कि इस प्रोजेक्ट को में पैसा लगाना इज वायबल और नॉट। मतलब कि, कि इसमें अगर मैं जितना पैसा लगा रहा हूं और जिससे पैसा आ रहा है, क्या उन दोनों में मेरा फायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है, उस चीज को मैं एनालाइज कैसे करूंगा, तो वो मैं एनालाइज करूंगा chapter one investment decision, project planning and control में, ठीक है। अब यहाँ पे एक ही प्रोजेक्ट की बात की गई थी, बट अगर मेरे को एक से ज्यादा प्रपोजल आ गए, समझ लो मेरे को दो प्रोजेक्ट्स आ गए, अब दोनों में मैं कौन से प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करूं ये मेरे को समझ में नहीं आ रहा, तो ये मेरे को कहाँ पे सीखने को मिलेगा, ये मेरे को मिलेगा सेकंड चैप्टर में, that is evaluation of risk proposal.
Are we getting? ठीक है। थर्ड चैप्टर आता है leasing decision. Leasing decision deal करता है कि कोई भी चीज को मेरे को बाई करना चाहिए या फिर रेंट करना चाहिए। बाई करना चाहिए, रेंट करना चाहिए, इसका मतलब नहीं समझ में आया तो एकदम सिंपल एग्जांपल लेते हैं। समझ लो मेरे को एक सलून खोलना है। अब सलून खोलने के लिए मेरे को मेन चीज क्या है, सबसे मेन चीज, सबसे मेन चीज है शॉप। अब वो शॉप को मेरे को बाई करना ज्यादा बेनिफिशियल है या रेंट करना ज्यादा बेनिफिशियल है। अब इसको कैसे समझेंगे? समझ लो मेरा एकदम सिंपल सा एकदम लॉन्ग टर्म प्लान है कि मेरे को इसी जगह पे करना है काम, तो मैं क्या करूंगा, मैं उस प्रॉपर्टी को बाई कर लूंगा। क्यों? क्योंकि मैं लॉन्ग टर्म सोच रहा हूं। बट अगर मैं सोच रहा हूं कि यार दो तीन साल यहाँ पे काम करते हैं, उसके बाद कहीं अच्छी जगह पे शिफ्ट हो जाएंगे, तब मैं क्या करूंगा, तब मैं रेंटिंग का डिसीजन लूंगा। तो इसको हम लोग जब न्यूमेरिकल फॉर्म्स में देखेंगे तो हम लोग सीखेंगे कि लीजिंग डिसीजन या फिर मतलब बाय या रेंट करना है तो क्या करना है। नेक्स्ट आता है हमारा securitisation. This is our theoretical topic, ठीक है। इसको अगर आप सोचेंगे कि मैं दो मिनट में एक्सप्लेन कर दूं तो नहीं हो पाएगा, <laughs> नहीं हो पाएगा एक्चुअली बोलूं तो, ठीक है। तो हमारा ये जो फर्स्ट पार्ट था इन्वेस्टमेंट डिसीजंस, इसके अंदर हमको मेनली ये तीन टॉपिक्स पे डिस्कस करना था, और जो चौथा चैप्टर है that is our theory topic. Next आता है security analysis and portfolio management. ये सबसे ज्यादा मार्क्स कवर करता है पूरे के पूरे हमारे SFM के सिलेबस में, ठीक है। तो इसके अंदर मेनली हमको ना ये चार टॉपिक्स पे मेन फोकस रखना है। सबसे पहला आता है हमारा इक्विटी एंड बॉन्ड वैल्यूएशन। इसमें हमको देखना है कि जो भी एक शेयर देके रखा है हमको, उस शेयर की हम वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे। अब इसमें वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे, उसमें तीन चार मेथड्स देके रखे हैं, वो तीन चार मेथड का हम कैसे यूज कर रहे हैं वो हमको सीखना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है म्यूचुअल फंड। म्यूचुअल फंड जो हम लोग देखते हैं ना कि बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट चलते रहते हैं कि ये म्यूचुअल फंड खरीदो, ये म्यूचुअल फंड खरीदो, तो ये हम लोग म्यूचुअल फंड का बैक एंड देखेंगे कि म्यूचुअल फंड वर्क कैसा करता है, कि अगर वो कोई म्यूचुअल फंड बाय कर रहा है तो उसको एंट्री पे कितने चार्जेस लगते हैं, फिर उसने एक बार पैसा लगा दिया तो उसको हर, हर महीने टू महीने उसका वैल्यू कितना बढ़ रहा है, कितना कम हो रहा है, वो कैसे चेक करेंगे। और अगर अभी बेचना है मेरे को म्यूचुअल फंड तो मेरे को एंड में कितने चार्जेस पे करना है, तो ये सब हम किस में देखेंगे, म्यूचुअल फंड के टॉपिक में। नेक्स्ट आता है हमारा portfolio theory and practice. Portfolio theory and practice में क्या होता है कि समझ लो हमने एक चार पांच स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर दिया, अब वो चार पांच स्टॉक्स को जब हम एक साथ लेके आते हैं ना तो वो क्या बन जाता है, पोर्टफोलियो। अब वो पोर्टफोलियो का हम लोग क्या करेंगे, रिस्क देखेंगे, रिटर्न देखेंगे, ठीक है, और उसके बेसिस पे देखेंगे कि क्या हम लोग जो सोच रहे थे उतना हमने अचीव किया है। समझ लो मेरे पास एक लाख रुपए थे, मैंने एक लाख रुपए का पोर्टफोलियो बनाया, चार पांच स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर दिया। अब मैं सोच रहा हूँ कि हर साल मेरे को दस परसेंट तो रिटर्न मिलना चाहिए। अब क्या होता है, हर साल दस परसेंट रिटर्न मिलेगा क्या? नहीं। तो ये दस परसेंट रिटर्न नहीं मिलेगा तो मैं क्या करूंगा, हमेशा पोर्टफोलियो रिवीजन करूंगा। रिवीजन करूंगा मतलब क्या है, कुछ शेयर्स को बेचूंगा, कुछ शेयर्स को खरीद लूंगा। कि मेरे को लग रहा है कि ये शेयर पोटेंशियल है इसके अंदर कि ये मेरे को रिटर्न दे देगा, तो मैं क्या करूंगा, मैं उसमें इन्वेस्टमेंट करना चालू कर दूंगा। एंड लास्टली एक और हमारा नेक्स्ट थियोरेटिकल टॉपिक आ जाता है, that is efficient market hypothesis, ठीक है।
नेक्स्ट आता है हमारा financial risk management. Financial risk management में सबसे पहले टॉपिक तो पूरा थियरी है, जिसमें हम सीखने वाले हैं कि अगर मैं कोई बिजनेस कर रहा हूँ या फिर मैं फाइनेंस में हूँ तो मेरे को कौन से कौन से रिस्क इफेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, ये एकदम कंप्लीटली थ्योरेटिकल टॉपिक है। एंड नेक्स्ट आता है हमारा फाइनेंशियल डेरिवेटिव। इसके अंदर हम क्या सीखने वाले हैं, इसके अंदर हम सीखने वाले हैं हमारे फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस। ठीक है, बहुत सुना होगा ना फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस। तो इसके अंदर हम लोग बेसिकली सीखेंगे कि फ्यूचर एंड ऑप्शंस की वैल्यूएशन कैसे करते हैं और इसको कैसे यूज करते हैं कि हम लोग जो प्रॉफिट कमाते हैं, लॉस कमाते हैं ना फ्यूचर्स एंड ऑप्शन से, तो वो कैसे कैलकुलेट करना है वो हम लोग इसमें सीखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट आता है इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट। इसमें भी हमारे तीन टॉपिक्स हैं, that is international financial environment, जिसके अंदर हम सीखेंगे कि कौन से कौन से फॉरेन के बाहर के इंस्टीट्यूशंस हैं, फिर अगर मेरे को बाहर से पैसा रेज करना है तो मैं कहाँ कौन से कौन से मेथड्स के थ्रू पैसा रेज कर सकता हूँ। ठीक है, नेक्स्ट आता है फॉरेन एक्सचेंज मार्केट। यहाँ पे हम क्या सीखेंगे, अगर मैं बाहर वालों के साथ बिजनेस कर रहा हूँ तो उसमें फॉरेन एक्सचेंज कैसे कैलकुलेट करूंगा। समझ लो मैं बाहर वालों को से कुछ बाई कर रहा हूँ तो बाहर वाले क्या करेंगे, रेट कोट करेंगे, क्योंकि अब बाहर से खरीदो तो मेरे को कैसे पेमेंट करना पड़ेगा, फॉरेन करेंसी में पेमेंट करना पड़ेगा। तो वो फॉरेन करेंसी को कैसे मैं लेके आऊंगा, मतलब मेरे पास तो रुपए है तो रुपए से मैं फॉरेन करेंसी में कैसे कन्वर्ट करूंगा, तो मैं कौन सा एक्सचेंज रेट यूज करूंगा, तो वो सब चीजें हम किसमें सीखने वाले हैं, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में। अब मैं बाहर वालों के साथ बिजनेस कर रहा हूँ तो बाहर वालों के साथ बिजनेस करते वक्त भी रिस्क आएगा, तो वो रिस्क को कैसे मैनेज करेंगे, तो वो हम लोग देखेंगे फॉरेन एक्सचेंज रिस्क मैनेजमेंट के चैप्टर में। Are we clear guys? ठीक है, नेक्स्ट आता है, अभी हमारा सिलेबस ओवरव्यू हो गया। अब हम लोग देखने वाले हैं कि एग्जाम पैटर्न कैसे आता है। तो एग्जाम पैटर्न हमारा आता है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आते हैं तीस मार्क के और डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आते हैं सत्तर मार्क के। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में हमारे को कोई ऑप्शन नहीं है, हमको सारे के सारे पंद्रह क्वेश्चन करने पड़ेंगे जो कि होते हैं टू मार्क्स ईच के। और जो डिस्क्रिप्टिव होते हैं उसमें हमको टोटल सेवन क्वेश्चंस मिलते हैं और यहाँ पे हमको ऑप्शंस हैं कि हम लोग को सिर्फ पांच क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। ठीक है, और हर क्वेश्चन कितने मार्क का है, फोर्टीन मार्क का। मतलब यहाँ पे हमको दो चॉइस मिल जाते हैं कि आपको सात में से कोई पांच ही करने हैं। अब ये एग्जाम को हम लोग को हमारी स्ट्रेटजी क्या होगी, तो हमारी स्ट्रेटजी एकदम सिंपल है। सबसे पहले हम लेक्चर करेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, लेक्चर करेंगे। उसके बाद हम एडिशनल क्वेश्चन बैंक से सॉल्व करेंगे। एक बार हमारा एडिशनल क्वेश्चन बैंक सॉल्व हो गया तो अभी हम कॉन्सेप्ट से क्लियर है। उसके बाद हम क्या करेंगे, एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। ठीक है, हर चैप्टर में ऐसे ही करना है। सबसे पहले लेक्चर करेंगे, उसके बाद एडिशनल क्वेश्चन बैंक करेंगे और उसके बाद एमसीक्यूज कर लेंगे। डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस को कैसे हम लोग हैंडल करेंगे, तो याद रखना जो सेवन क्वेश्चंस होते हैं उनमें से सिक्स क्वेश्चंस प्रैक्टिकल आते हैं, जिसपे हमारा मेनली फोकस होगा, क्योंकि हम भी जानते हैं कि इंस्टीट्यूट क्या करता है, थोड़ा सा हमारा थ्योरेटिकल आंसर इधर उधर हुआ, इंस्टीट्यूट पूरे के पूरे मार्क्स काट देता है। तो इसके लिए हम लोग थ्योरी पे कम बट प्रैक्टिकल ओरिएंटेड ज्यादा रहेंगे। ठीक है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि हम थ्योरी पे फोकस नहीं करेंगे, थ्योरी पे भी हमारा हंड्रेड परसेंट फोकस रहेगा, बट हर कोई थ्योरी करना नहीं चाहता क्योंकि थ्योरी काफी कॉम्प्लेक्स है SFM की।
ठीक है, अब बात कर लेते हैं हमारी बुक्स का कैसे होगा सीन। तो हमारी बुक्स आपको दो बुक मिलेंगी, ठीक है। एक बुक मिलेगी जो कि हमारी क्लास बुक बोल सकते हो, जिसके अंदर आपको concept notes plus question bank मिलेगा। ये क्वेश्चन बैंक हमारा क्लास के अंदर ही कवर होगा। जो दूसरी बुक होगी उसके अंदर आपको एक एडिशनल क्वेश्चन बैंक मिलेगा प्लस एमसीक्यू का पार्ट भी इसी में रहेगा चैप्टर वाइज, ठीक है। तो एक बार हमारे कॉन्सेप्ट नोट्स और क्वेश्चन बैंक हो गए तो आप क्या करोगे, आपके एंड पे एडिशनल क्वेश्चन बैंक और एमसीक्यू सॉल्व करोगे। तो इससे क्या होगा, आपका धीरे धीरे सब कवर हो जाएगा। और हमारे क्वेश्चन बैंक, जो भी क्वेश्चन बैंक आएगा तो उसके अंदर हमेशा याद रखना, वहां पे नीचे एक कैटेगरी के लिए बॉक्स देके रखेगा, उसमें आपको लिखना है कि वो क्वेश्चन आपके हिसाब से कौन से कैटेगरी का है, ए कैटेगरी का है, बी कैटेगरी का है या सी कैटेगरी का है। उसके अकॉर्डिंगली करोगे तो कैसे लास्ट डे के दिन आपको कंफ्यूजन नहीं होगा कि हमको कौन से क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो हमको मेनली कौन से क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे, ए कैटेगरी वाले, ठीक है। अब बात कर लेते हैं मेरे लेक्चर्स कैसे आने वाले हैं। तो मेरे लेक्चर्स हमेशा याद रखना मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे के दिन आएंगे। हमारा ट्राई रहेगा कि 60 लेक्चर्स के अंदर अंदर पूरा प्रैक्टिकल पार्ट कवर कर लें और 10 लेक्चर्स एडिशनल लेंगे थियोरी के लिए। एंड हम लोग सोच रहे हैं कि 70 से 75 लेक्चर्स के अंदर अंदर ये पूरा का पूरा सिलेबस खत्म कर दें, ठीक है। एंड अगर आपको मेरा लेक्चर्स बाय करना है तो आपको 5000 का मिलेगा मेरा SFM exclusive CMA final batch 9 months के सब्सक्रिप्शन के साथ, और बुक्स आपको मिल जाएंगी सॉफ्ट कॉपी के साथ। अगर आपको ये 9 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन ना लेके आपको 12 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन चाहिए तो आपको जस्ट एक एडिशनल 1000 रुपीज का पेमेंट करना पड़ेगा। और अगर आपको बुक्स हार्ड कॉपी में चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं, Pranav Chandak डॉट कॉम पे जाके आप बुक्स बाय कर सकते हैं, ठीक है। So that's it from my end guys, thank you so much. हंसते रहिए, खुश रहिए, जल्दी से जल्दी सीए में बनिए। Thank you.